Hi friends, welcome to my Dvija. Bed time segment में आज हम लोग बात करेंगे पैसीफायर्स। क्या Pacifier एक्चुअली breastfeeding को affect करता है, कैसे affect करता है, अगर देना चाहिए तो कब से देना चाहिए, क्या कोई रिसर्च बेस्ड रिकमेंडेशंस है, इन सब चीज़ों के बारे में आज के पर्टिकुलर वीडियो में जानेंगे। Pacifier मैंने बहुत ज़्यादा देखा है जब भी मैंने इंटरनेशनली ट्रैवल किया है। कुछ चीज़ें मैंने पॉजिटिवली देखी हुई है कि बाबा Pacifier जब तक बच्चों के मुंह में है ना खाना मांगते हैं, ना रोते हैं, ना पब्लिकली और कुछ करते हैं। बट डिसएडवांटेज मैंने देखा हुआ है, पाँच साल के, छः साल के, सात साल के बच्चे भी मुंह में Pacifier डाल के चूइंग चालू है। Pacifier का मोशन बहुत सिंपल होता है, it's very narrow, tiny and जैसे कि आप नूडल खाते हो, कैसे नूडल खींचते हो मुंह के अंदर, कुछ वैसा ही मूवमेंट्स आपका Pacifier पे होता है। सो, बच्चा सिर्फ चू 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 कर रहा है। वेर एज breastfeeding कभी भी ऐसा नहीं है। breastfeeding का मेजर रिक्वायरमेंट आपके डीप लैच के लिए, तो जो लिप्स का एंगल है वो अबाउट नाइन्टी डिग्री होना चाहिए। सो, बच्चे का बेसिक लैच जो है ब्रेस्ट पे वो इतना बड़ा है और जो Pacifier पे वो इतना छोटा है। सो, एक मेजर चेंज यहाँ पे ये हो जाता है कि जब तक बच्चा ये वाले लैच के लिए, सिर्फ बच्चे को सूदिंग इफेक्ट किससे मिलता है? सकिंग से। अगर बच्चा उस लैच के लिए ट्रेन है जो मेजर है और इसके साथ माँ और बच्चा हंड्रेड परसेंट कंफर्टेबल है, उसके बाद आप लोग कहीं जाके Pacifier के बारे में सोच सकते हो। दो there are few rules जिसके बारे में भी हम लोग आज बात करेंगे। बट फर्स्ट रूल, जब तक आपका लैच सेट नहीं है Pacifier के बारे में सोचना भी नहीं। किस किस माँ के लिए वो लैच सेट दो हफ्ते में हो सकता है, किसी के लिए चार हफ्ते में हो सकता है, किसी के लिए छः हफ्ते में हो सकता है। Shreya, what do you mean by latch set? Latch set means आपने बच्चे को लिया, ब्रेस्ट पे लिया, ना आपने ब्रेस्ट को पकड़ा है, ना आपने नीचे झुक के देखना पड़ रहा है, ना आप लोग चेक कर रहे हो बच्चा फीड कर रहा है कि नहीं, बस बच्चे को ले लिया और बच्चा, बच्चा अपना खुद होके ब्रेस्ट फीड किए जा रहा है और आप एक हाथ में बच्चे को पकड़ के दूसरे हाथ से काम भी कर रहे हो। आप इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो अपने लैच के बारे में, तभी आप कहीं जाके Pacifier इंट्रोडक्शन के बारे में सोच सकते हो। दूसरा चीज़, जब भी बच्चा breastfeeding करता है तो टंग का एक स्पेसिफिक वेवी मूवमेंट होता है। जैसे बच्चे ने टंग जैसे ही नीचे की तरफ है वैसे बच्चा दूध अंदर लेता है और ये जैसे ही ऊपर चला जाता है वैसे दूध अंदर जाने में हेल्प करता है। वापस टंग नीचे आता है, बच्चा दूध लेता है, टंग जैसे ही ऊपर जाता है बच्चा दूध अंदर लेता है। सो एक स्पेसिफिक वेवी मूवमेंट टंग का होता है, जॉ का होता है जब भी बच्चा breastfeeding करता है। एग्जैक्टली ये दोनों भी मूवमेंट्स Pacifier पे नहीं होते हैं। तो बच्चे को अगर बहुत ज़्यादा टाइम Pacifier दोगे या लैच सेट करने से पहले Pacifier दे दोगे तो बच्चे को इस सारे कोऑर्डिनेशन के लिए ट्रेन करना काफ़ी हद तक मुश्किल हो जाएगा। जहाँ पे बच्चा अगर बहुत इनिशियल डेज में Pacifier ले लेता है तो बच्चे को ये दोनों लैच में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो सकता है, इसीलिए नहीं देना है। सो लैच का कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए अमेरिकन एसोसिएशन ऑफ पीडियाट्रिक्स इन लोगों का रिसर्च कहता है कि एक महीने के पहले no introduction of pacifier, latch पूरा सेट होने के बाद आप Pacifier इंट्रोड्यूस कर सकते हो, और एक साल का जब भी बच्चा होगा तभी आप लोग को Pacifier बंद कर देना है। तीसरा चीज़ जो आप लोग को याद रखना है, Pacifier कभी भी हंगर को मारने के लिए यूज़ नहीं होना चाहिए। बच्चा रो रहा है दे दो, इमोशंस को मार देगा वो। बच्चा बहुत बार बार फीड मांग रहा है दे दो मुंह में, वो हंगर को मार देगा। इसके लिए Pacifier यूज़ नहीं करता है। आपने बच्चे को breastfeeding के लिए लिया, बच्चे ने पूरा ब्रेस्ट फीड कर दिया और इनके जो पाँच मिनट या दस मिनट आपको फील होता है कि बच्चा सिर्फ खेल रहा है ब्रेस्ट के ऊपर, बेसिकली कामिंग इफेक्ट के लिए, सूदिंग इफेक्ट के लिए ब्रेस्ट के ऊपर आ, से आपका वो बच्चा है जिसको दस से पंद्रह मिनट के लिए वो सूदिंग इफेक्ट लगता है, which is little painful for you, और आपको लगता है कि शायद फीडिंग सेशन ऑलरेडी हो चुका है, उसके बाद बच्चे को ये लगता है, तो मैं उनका दस पंद्रह मिनट के लिए मुंह में Pacifier दे देती हूँ और फिर प्रॉपरली निकाल देती हूँ। Then it will be ideal way जहाँ पे आप लोग Pacifier के बारे में सोच सकते हो। फिफ्थ थिंग जो आप लोग को याद रखना है, Pacifier पूरी रात बच्चा मुंह में लेके बैठा हुआ है, हर फीड के एंड में हम लोग Pacifier दे देते हैं जो दूसरे फीड तक बच्चे के मुंह में रहता है। बच्चा एक साल प्लस है फिर भी Pacifier मुंह में है। याद रखो, then it will become an habit और एडिक्शन, और फिर उसको छुड़वाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। नेक्स्ट चीज़ जो बहुत सारे पेरेंट्स पूछते हैं कि क्या ये कंपलसरी है बच्चे को Pacifier देना? Not at all. Pacifier किसी भी केस में कंपलसरी नहीं है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला, अगर वो एक वजह है कि बच्चा सूदर और पैसिफाई होने के लिए निप्पल को सिर्फ सक कर रहा है, च्यू कर रहा है, तो फिर आप उतने समय के लिए बच्चे को Pacifier दे सकते हो। कुछ चीज़ों का आप लोगों को ध्यान में रखना है, कौन सा Pacifier बच्चों के लिए ठीक है। आइडियली हम लोग बोलते हैं दो तीन अलग-अलग शेप साइज़ के Pacifier ट्राई करो, because Pacifier का लेंथ, Pacifier का स्टाइलिंग हर ब्रांड वाइज वो चेंज होता है और हर बच्चा अलग है, तो वो अपने आप में जिस Pacifier को सिलेक्ट करेगा करेगा।
Second thing, as per dentist pacifier will do bad to child's jaw development, इसीलिए आपको pacifier लॉन्गर टाइम के लिए नहीं रखना है। थर्ड थिंग, अगर आप में से कोई वर्किंग मदर हो जो बच्चे को बॉटल इंट्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहा है, तो आप पहले Pacifier इंट्रोड्यूस कर सकते हो, तो बच्चा बॉटल थोड़ा सा ईजीली भी ले सकता है। फोर्थ थिंग, क्या पर्सनली मैंने मेरे बच्चों को Pacifier दिया था? मैंने कभी भी बच्चों को Pacifier नहीं दिया, because मेरा फंडा बहुत ज़्यादा सिंपल है। कोई भी एडिक्शन या आदत जिसके सिवा बच्चा आगे नहीं बढ़ेगा, वो मैंने कोई भी आदत बच्चे को नहीं लगाया, ना ब्लैंकेट, ना डॉल, ना Pacifier, ना बॉटल, ऐसा कोई भी चीज़ नहीं। सो, मेरा हमेशा से मानना था, अगर आप कोई चीज़ अगर दे भी देते हो, let it never turn into addiction to child, because addictions को बाद में छुड़वाना साइकोलॉजिकली भी ड्रेन आउट हो जाता है और पेरेंट्स के लिए भी ड्रेन आउट हो जाता है। इसलिए the best thing as per recommendation, एक साल के बाद ऑब्वियसली नो टू Pacifier, उसके पहले यूज़ करोगे तो आज मैंने जितनी भी चीज़ें बोली उसको याद रखना, प्रॉपरली स्टरीलाइज्ड करके फिर Pacifiers यूज़ करना। अगर Pacifier प्रॉपरली क्लीन्ड नहीं है, it will increase the risk of stomach infection, जो हम लोग बच्चों के केस में अफोर्ड नहीं कर सकते। सो, ये हो गई कुछ बहुत बेसिक चीज़ें, क्या Pacifier breastfeeding को affect करता है, हम लोग को उसके लिए कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। Thank you so much all of you. अगर आपको हमारा ये पर्टिकुलर सेगमेंट पसंद आ रहा है, बेड टाइम सेगमेंट, जो मैं सोने से पहले जवाब देती हूँ उन चीज़ों का जो क्वेश्चंस मुझे लोगों ने पूछे हुए अक्रॉस the day. अगर आपको पर्टिकुलर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताना, लाइक करना। अगर आप में से किसी को मुझसे ट्रेन होना है, breastfeeding, labour, baby care, गर्भ संस्कार, diet, get in touch with us on W W W dot My Dvija dot com. Have a great time and bye.